तो हेलो गाइस विल्कम बाक टू अनदर वीडियो आज है डे एट हमारे चालेंज का आज हम बात करेंगे एक ऐसे इशू पर जो लाइक काफी टाइम से उठ रहा है लाइक मेरे साथ नहीं अब अनुद अनुद मेरे साथ वो इशू नहीं आए बट जब बात होती है स्कॉड कुषाक की स्कॉडा स्लाविया की और वॉक्सवागन टाइगून की ये तीन कार्स के 1.0 वाले मॉडल्स पर तो इन पर बहुत जादा कस्टमर्स ने कोईरी उठाई है कि लाइक एसी एशू है लाइक कूलिंग इतनी जादा नहीं हो रही या फिर इतना उनको वैसे वाली बहुत चिल्ड वाली गूलिंग है तो मैं इस पर आपको भी बताऊंगा मैं बहले नीचे कुषाक में जाता हूँ एसी चलाता हूँ फिर आपसे थोड़ी बात है करूंगा तो आप चलते हैं तो गाइस आगे हम अपनी कुषाक में यह हम बेड़ गया और यह रह एसी अभी है एसी ओफ और क्योंकि यह टॉप मॉडल नहीं है तो इसमें मानुवल एसी है मैं आपको पहले बता दू और यह जो इशू रेस हो रहे यह जितना अभी तक लाइक जितनी भी कुईरीस लाइगून या आपकी हो स्कॉडा कुषाक या फिर स्कॉडा स्लाविया तो यह जितने भी अभी तक इशू जाए एसी पर यह मैं आपको बता दू सिर्फ टॉप मॉडल जिसमें आटमाटिक एसी है और मानुवल एसी नहीं है सिर्फ उसमें आ रहे है कि लाइक एसी लिए टूप मैं करतेता हूं लाइक मैं जेनरली टूप चलाता हो विकॉस सफिशेंट है मेरे लिए क्यूंकि काफी ठंडी हवा आती है मैं आपको हां एक चीज़ बोल सकता हो जैसे वह तो इसमें है विकॉस हाइब्रेड है तो जैसे अब हम कार ड्राइब कर रहे हो एं ल जब तक वह आफ होती है तब तक जरूर एसी की कुलिंग कम होती है विकॉस कार में रेस नहीं दे रहे हम एंड राइक कार ओफ है इंजन नहीं रन कर रहा इसलिए तब तो लएक आपकी कुलिंग कम होती है बट टच वूड मेरी अभी तक कुशाक में ऐसे मुझे कोई जो एप के सामने करे बूड उब सानी हों के बांक है यो इस की तॉल्ट कोनवर्टर का जो लोग कह रहे किटरूर्टर की प्रौड में आरा हुड़िया इस लिए फिते नहीं में उससे स्प्ते मरां आपके जाता है तोर्क नवर्टर का कोई relation नहीं है एक की कूलिंग से अपने पेटरोल डीजल का भी कोई वह कहते हैं रिलेशन नहीं है तो यही सब मैंने आपको बताना था बाकी जो मेरे इशू अगर आ रहे थे दो तीन वह बिल्कुल सॉल हो चुकिए और लाइक बिल्कुल परफेक्ट है मेरी कुशाक टच्छोड ऐसी चलते रहे बाकी इस इशू के रिगार्डिंग लाइक अगर आप कंपनी को कंटाक्ट करो या फिर तो वह आपका पूरी सुनिंग के बात कि लाइक क्यूंकि जो लाइक स्टार्टिंग के एक दो महीने में काफी मॉडल साय थे जिन में लाइक टॉप मॉडल की बात कर रहे हो मैं सिर् कंपनी वॉक्सवागन गरुप ने पूरे वॉक्सवागन गरुप ने ओफिशली स्टेटमेंट दे दिये कि हमारा लाइक मोटे भी होता है अपने कस्टमर्स को बिल्कुल साटिस्फाय करने का तो कोई भी इशू हो तो लाइक मोस्ट वेलकम और रेडी तो सॉल्व यॉर इशू तो ऐसी कोई भी रॉलम नहीं है जो लोग कह रहें कि कुशाक नहीं लेनी स्लाविया नहीं लेनी टाइगून लेनी विकॉस एसी इशू है तो ऐसा मैं आपको बता दू अभी तक जितने भी केसे आया 99% सिर्फ टॉप मॉडल में है एक दो परसेंट है जो लाइक मै अभी आपको इसा कोई इशू नहीं है तो आइम हापी बाकी यही थी सब कुछ लाइक एसी इसू पर तो गाइस यही था जो लाइक कुशाक पर या फिर सलाविया पर टाइगून के लाइक बहुत जादे इसी इसी इसू आरे है सामने लाइक कस्टमर्स के रहें कि लाइक इसी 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 कोलिंग तो लेक ऐसा कोई प्रोब्लम नहीं है पूरी कार में वो जितने पीचेस आ रहे है सारे डिफॉल्ट आरे बट हां जो टॉप मॉडल है जैसे कुशाक में स्टाइल हो गया 1.0 स्टाइल या फिर स्लाविय में 1.0 स्टाइल जिन में आटोमाटिक एसी इसी नहीं है तो most of the cases उनी में आ रहे है और यह अभी अभी तक company ने या तो Volkswagen ग्रूप ने और स्कॉड आने ऐसे officially कुछ release नहीं करें कि लेक देर एक्सेप्टिंग देर मिस्टेक या कुछ बट उन्हेंने बस यह बोले कि इंजिनेर आर वोकिंग ओन इस इसू एंड लाइक जो भी होगा हम आपको इनफॉर्म कर देंगे और जिन जिनको प्रॉब्लम आ रही है तो लाइक आर मोस्ट विल्कम कि लाइक यह उनका रिजॉल्व कर देंगे इसू तो यही सब अभी तक आ रहे है बाकी जैसे भी कोई करेंगे मैं जरूर उस पर एक वीडियो बनाऊंगा और यह हम खतम करते वीडियो मैंने बस बेसिकली एसी इशू पर ही बताना था बिकॉस मेरे को भी तीन चार लोगों ने मुझसे पूछा कि तेरे पास को शाख है तेरी एसी की कोलिंग अच्छी है तेरी एसी कोलिंग अ छूचा करके तेरी एसी की की घचट्स ऑलवाइब करिव दो की की के पिसाओ चे जोगों ने रखे क्रोंगा